हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो के अंदर। तो बहुत भाई क्वेश्चन कर रहे थे कि भाई cb photo editing एक भी नहीं आ रहा है, प्रीसेट आ रहे हैं और यहाँ पर आप Instagram की चीज़ें सिखा रहे हो। तो भाई आपके लिए सीबी एडिटिंग भी ले आया हूँ, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक करना है और फोटो देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना है। चलिए बिना देरी के वीडियो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको picsart एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो टेलीग्राम से या व्हाट्सअप चैनल मैंने बनाया है, वहां से जाके आप डाउनलोड इसको कर लेना है। अब आपको यहाँ से एक बैकग्राउंड ऐड कर लेना है, सीबी बैकग्राउंड दूंगा। आज सबसे आसान तरीके से आपको cb photo editing करना सिखाऊंगा। अब आपको यहाँ से क्या करना है, ऐड फोटो में चले जाना है एंड जो आपकी नॉर्मल फोटो है जो भी ले लेना, अपनी नॉर्मल सी फोटो को मैंने यहाँ पर लिया एंड इसको कर देना आपको फुल साइज। और यहाँ से आपको रिमूव बीजी का एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हो नीचे मार्क करके दिखा देता हूँ, इस पर क्लिक करना है। रिमूव बैकग्राउंड पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। वन क्लिक के अंदर आपका बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा, यहाँ से देख सकते हो। एंड इसके बाद आपको ऊपर राइट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो फोटो यहाँ पर हमारी हो गई है। अब आपको क्या करना है, अपने फेस को गोरा करना है, उसके लिए आपको टूल पे जाना है, यहाँ से आपको ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको ब्राइटनेस को यहाँ से बढ़ा देना है, सैचुरेशन को आपको यहाँ से माइनस कर देना है, हाईलाइट को हल्का सा आपको बढ़ा लेना है, हल्का सा आपको शैडो को भी बढ़ा देना है। एंड इसके बाद आपको ऊपर इरेज वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड यहाँ से आपको इन्वर्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको अपने फेस पे अच्छे तरीके से ब्रश को चला देना, अपने फेस पे और हैंड पे। साइज आपको अपना नॉर्मल अपने तरीके से रख लेना है और परफेक्ट तरीके से अपने फेस को आपको गोरा कर लेना है, फोटो को साफ कर लेना है। और picsart एप्लीकेशन मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, पिन कर दूंगा, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना। एंड व्हाट्सअप चैनल पे भी डाल दूंगा, बहुत भाई टेलीग्राम नहीं चलाते तो व्हाट्सअप चैनल पे भी मैंने इसको अपलोड कर दिया picsart को, जाके वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। इतना करने के बाद इसको डन कर लेना है, बिफोर एंड आफ्टर आप देख लो। एंड यहाँ से आपको चले जाना है, एक रीटच वाला ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से एक मेकअप का ऑप्शन मिल जाएगा, स्क्रीन पे देख सकते हो, इस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से लिप्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके अमाउंट को सौ परसेंट आपको रख देना है एंड यहाँ से आपको राइट पे क्लिक कर देना है। अगेन आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। अब बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। अब आपको अपने कपड़ों का कलर चेंज करना है, तो उसके लिए आपको ऐड फोटो पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपको बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको एक कोई सा भी बैकग्राउंड ऐड कर लेना है, जिस कलर के अंदर आपने टी शर्ट का आपको शर्ट का कलर रखना है वो कलर आपको यहाँ से ऐड कर लेना है। तो यहाँ से मैं ग्रीन कलर ऐड कर लेता हूँ।
एंड साइज को आपको फुल कर देना है और यहाँ से आपको ब्लेंड ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको ओवरले पे इसको सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद आपको ऊपर इरेज का आइकॉन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। हार्डनेस को आपको 90%, साइज अपने हिसाब से आपको रख लेना है। और अब आपको अपने कपड़ों पे, टी शर्ट पे अच्छे तरीके से ब्रश को चला देना है। एंड ये पीएनजी मैं आपको व्हाट्सअप चैनल पे दूंगा। बहुत भाई बोल रहे हैं कि टेलीग्राम पे डालो वगैरह, तो मैंने व्हाट्सअप चैनल पे चल दे दिया वहाँ पे, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लेना, क्योंकि बहुत भाई व्हाट्सअप चलाते हैं, तो इसीलिए मैं व्हाट्सअप चैनल पे इसको अपलोड कर दूंगा पीएनजी वगैरह। आप वहाँ से जाके डाउनलोड आराम से कर सकते हो और जाके वहाँ से फॉलो भी कर लेना व्हाट्सअप चैनल को मेरे, मैंने न्यू अकाउंट बनाया है। और टेलीग्राम पे भी टाइम लगा तो वहाँ पे भी अपलोड कर दूंगा, नहीं तो आप व्हाट्सअप चैनल से जाके डाउनलोड कर लेना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ से आप कपड़ों का कलर चेंज करना है, जैसे ग्रीन कलर हमने सेलेक्ट कर, कर रखा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाना है एंड यहाँ से आपको यू वाला एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से अपने यू को आपको चेंज कर लेना है। आपको जिस कलर के अंदर अपने यू को रखना है, आप कोई सा भी कलर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपके कपड़ों का कलर है जो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चेंज हो जाएगा। आपको जिस कलर के अंदर अपने कपड़ों का कलर रखना है वो आप यहाँ से रख सकते हो। तो मेरे को रेड कलर अच्छा लग रहा है यहाँ पर, तो मैं इसको रेड कलर में रख देता हूँ। सैचुरेशन को बिल्कुल फुल कर दूंगा 100%, हल्का सा कॉन्ट्रास्ट भी फुल कर दूंगा और क्लैरिटी को भी यहाँ से बढ़ा दूंगा, जिससे हमारे कपड़ों पे अच्छे तरीके से चमक आ जाएगी। अब आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। अब आपको यहाँ से टूल पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपको ए आई इनहेंस पे क्लिक कर देना है। अब आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अगर आपके picsart एप्लीकेशन में ए आई इनहेंस का ऑप्शन नहीं है तो ये मैंने picsart एप्लीकेशन व्हाट्सअप चैनल और टेलीग्राम पे दे दिया है, आप जाके वहाँ से आराम से डाउनलोड कर ले और वहाँ से आप अच्छे तरीके से अपने फ़ोटो एडिट कर सकते हो। अब अमाउंट को आप फुल कर दोगे तो आपका फ़ोटो यहाँ पर बिल्कुल एचडी में हो जाएगा। आप देख सकते हो, जूम करके भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं नॉर्मल सा रख लेता हूँ और राइट पे आपको क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। फोटो को एचडी में सेव करने के लिए आपको ड्रॉ वाले ऑप्शन में जाना होगा और यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके फ़ोटो को सेव कर लेना है।